अहिंसा एक विवेचन पर हमारी चर्चा चल रही है दोपर में एक गंटा यह समझाने का प्रयास किया था कि आत्म परिनामों का घाती हिंसा है हिंसा की परिभाष्या यहां से बताई गई थी जगत में देखो जिसको कहते हैं न स्वास्त अच्छा रखना चाहिए जगत में स्वास्त की परिभाष्या क्या है थोड़ा सा कोई दूबला दिखा दो तिन किलो वजन कम दिखा तो तुरंट लोग में कहते है बेरे, मेरा बच्चा दो तिन किलो घट गए यहाँ पर आने से, वैसे यहाँ पर आते समय कुछ कम नहीं था, और उनको दो तिन किलो घटना क्या लगता है, स्वास्त में गिरावट, जगत ने मौटा पा, जो पहचान बनाई है स्वास्त की, वो उचित नहीं है, वोई दिलोग यह कहते है, मौटा पा तो बादक है, और शरीर स्वास्त तो वो कहलाता है, जिसमें कितना भी काम करो, ठकान ना आए, प्रॉपर रुप से नींद आए, कोई व्याधिया दिना रहे, बस, फिर दुबले पतले की को कोई पहचन नहीं है, इसको कहते है स्वास्त शरीर, जगत में माननेता क्या, स्वास्त के नाम पर, और वास्त विक स्थिती बिलकुल उल्टी, आप समझ गए मेरी बात को, उसी प्रकार, बताएगा कोई सिध्धान्त, नहीं बता पाओगे, स्वास्त की, सोरी, हिंसा जगत की दृष्टी में, कोई किसी को मारे, आदी इसको हिंसा कहते हैं, और जो जैन दर्शन की दृष्टी में हिंसा के हमारे चार्चा चल रही है, वह अंतरंग हिंसा के चार्चा चल रही है, दोफर में बताए गया था, आत्म परिनाम, आत्म परिनम, आत्म परिनाम हिंसन, हे तुत्वात सर्व मेव हिंसेत, अन्रत वचन आदी केवल मुदारितम शिश्य बोधाय देखा था चन्द आत्म परिणामों का घात होना ही हिंसा है अपना इकलावता लड़का बिगड़ जाए सब्तवेशनी हो जाए इसे में बाप साक्षत मरण कानभो करता है उसी प्रकर अपनी परिणती बिगड़ जाए बिगड़ ज केते परिणती बिगड़ गई और वही परिणती मैं आत्म हुआ ऐसा स्विकार करके ग्याता दृष्टा भाव लाए स्वेम में तरपत रहे उसी से सुक्यूत पत्ति होती है उसको केते आत्म परिणाम सुधर गया आत्म परिणाम का बिगड़ ना सुधर ना समझ में आया तो आत्म परिणाम का जो बिगड़ हुआ आत्म परिणाम का जो घात हुआ अर्तक परलक्ष परिणाम हुआ यही हिंसा है जूट चोरी कुशिल परिग्रह यह तो मंद बुद्धी जीवों के लिए विस्तार से समझाने के लिए हमने इतना समझाया यह सब समझ में आ गया दो पर में काफी इसके चारचा हमने की थी देखो मुझे याद आता है जब हम इंजिनेरिंग पढ़ते थे तब मेरा एक दोस्त था सेम फैकल्टी में था केमिकल लाइन में था इंजिनेरिंग करता था और गांधी वादी उसके विचार थे तो वह हमेशे एक बात कहता था मेरे पिता जी बहुत करोधी जीव है वो तो यह कहता कि वो तो बहुत अच्छा है कि उन्होंने रिवालवर नहीं खरी दी है यदि वो रिवालवर खरी दे तो दिन में दस को ठोक कर मार डाले हमेशा कहता था था वो क्या कि वो तो बहुत अच्छा है रिवालवर नहीं ल है सभी नेता लोग उनको बोलते है आप तो रिवालवर ले लो और जब भी जिसको उड़ाने उड़ा दो हम सब संभाल लेंगे लेकिन वो तो बहुत अच्छा है हमारे मम्मी ने उनको रिवालवर नहीं लेने दी यह दी लेते तो दिन में कम से कम दस को खा सकते हैं ठीक है म उनके अंदर में कुरूद विर दिमान है ठीक उसी प्रकार आचारीदेव कहते है जब तक अभिप्राय जिन्दा है अभिप्राय मैं पर को मार सकता हूँ जिला सकता हूँ अत्वा अनिष्ट कल्पन जिन्दा है तब तक जब तक अनिष्ट कल्पन जिन्दा है कभी भी हिं अंदर में बोलो अंदर में अनिष्ट परिनाम है कभी भी कुरूद उत्पन्न हो सकता है मैंने तो और जब तक इष्ट परिनाम है तब कभी भी राग उत्पन्न हो सकता है राग उत्पन्न हो सकता है मतलब राग तो प्रतिक समय में उत्पन्न हो रहा है राग देश लेकिन राग की अभी व्यक्ति कभी भी हो सकती है एक कितने जुन के समझ में आ रहे हैं जो मैंने बोला मैं ये कह रहा हूँ जब अंदर में राग विद्यमान है उसकी अभी व्यक्ति कभी भी दिख सकती है जब अंदर में द्वेश विद्यमान है राजा गया मुनिराज के पास थोड़ी सी चर्चा उठी उसने मुनिराज को कहा मेरे राज्य में बहुत खुशाहली ही खुशाहली है किसी प्रकर को कोई दुख नहीं है सभी चिंता मुक्त है यहाँ पर यहाँ पर पूरे अहिंसा का वातवरन है मुनी नईमितिक ग्यानी थे उन्होंने कहा नहीं यहाँ पर बहुत हिंसा चलती है एक आदमी रोजाना बीस गायों को मारता है राजने का मेरे होते वे मेरे राज्य में रोज बीस गायों को होने सकता लेकिन ऐसा हो रहा है राजन बहुत दल बल का धनी था खूब सेना दी थी सेनों को दोड़ाए चारो तरफ देखो कौन है वो हत्यारा सेना खाले हाथ लोटाई राजन के सामने वो इसी खड़ी रही बोले कोई नहीं यहाँ पर आईसा तो राजन फिर से मुनी के सामने आकर बोला मुनी ने का है फिर से दोड़ाया सेनिकों को कहीं नहीं मिला फिर मुनी के पास आया मुनी ने उसको कहा है तो आदमी है बोले मैं बताओ बोले पता बोले यहाँ से जाओ इतने इतने किलोमेटर पर और वहाँ पर एक कुवा है क्या है कुवा उस कुवे में जहांकर देखना क्या था उस कुवे में तो गया उसने भेज़ा आदमी को सियनापतियादी को तो उन्होंने गये वे वो कुवा किसी को पहले में सज़दी थी वो किसी ने पहले हत्याई की ती गो हत्याई गाई की हत्याई करता था तो राजा ने उसको दंड दिया था कि मरने तो कुसको कुवे में रखा जाए सुखा था वो कुवा लेकिन उसमें उपर कोई नहीं आ सकता था और मरन तक वो वही रहे ऐसे आग गया थी वो वहाँ पर बैट कर नीचे थोड़ा किचड जमा था ना वो किचड की रोज करता था गाये और गाये बना-बना के उनकी तोड़ता रहता था करदन ऐसे बीस गाये की बनाता था मिट्टी की और उसको तोड़ देता था तो मुनी यह कह रहे थे कि वे दस गाये रोज मर रहे कट रही है आप समझे गए आपको लगेगा गाये कहा कट रही है अभी प्राय है लेकिन वो परिणामों में देखो तो परिणामों में गायों को ही मार रहा है हमेरे चर्चा क्या चल रही है हिंसा आत्म परिणामों का गात होना ही हिंसा है अभी क्या कहा मारना नहीं वो वचन में भी आया मैं तुझे मारूंगा ये भी हिंसा और अंदर चलो, वो भाव भी उत्पन्न हुआ, मैं तुझे मारूंगा ऐसा भाव, वो भी हिंसा, और और अंदर चलो, वो खराब है, यही हिंसा है, क्यों यह खराब है, तब ही तुम ऐसा भाव आया, यह खराब है, ऐसी माननेता नहीं होती, तो इसे मारू, ऐसा भाव भी नहीं होता तो जगत में कोई भी वस्तू अनिष्ट नहीं है उसको अनिष्ट मानना और अनिष्ट मानेगा तो इस्ट तो माने गई यह तरह जुका पलड़ा है जितना इस तरब जुकेगा उतना इस तरब तो जुके गई जितना अपने पुतर के पृतिराग है और उसको रो हिंसा का कारण क्या हुआ हिंसा का कारण हिंसा का कारण बच्चे के परती राग मतलब जहापर द्वेश है वहापर राग तो होगा ही होगा राग और द्वेश तो एक सिक्के के दो पहलू है ठीक है? बहुत होता है ना ऐसा जैसे देखो देखो मेरा लड़का एकदम बिमार हो गया बिमार हो गया अभी रात के दो बजे अचनक मैंने वाचमन को कहा ए जल्दी गेट खोलो और वाचमन नीन से उठाई नहीं जल्दी तो सबसे पहले दूश किस पर वाचमन पर तुरण दोड़ते दोड़ते दूसरा वाचमन आया उसको दो चार थपड़ दी और उन्होंने कहा पंड़ी जब चिंता मत करो अब आओ जल्दी मेरे पास और उन्होंने फटा फट वो बिल्कुल चिंता ने करके हाथ मारा और तौलत तोड़ दिया उसके प्रती हो गया राग अभी देखते चलो देखते चलो गेट खुला ए ड्राइवर जल्दी उटो काड़ी को हमने क्या हो गया साब क्या हो गया अरे जल्दी उटो लड़का भी माँ अच्छा साब चलो जल्दी बैठो तुम्हें कुछ टॉलेट टॉलेट जानो कहीं नहीं जाना जल्दी बैटो अभी उसके पृति हो गया राग यह बहुत अच्छा यह क्या है यह बहुत अच्छा रस्ते में जा रहे हम जितने में पूलिश ने खड़ा किया एई पेपर इस दिखाओ तुम अभी उसके पृति अरे जाने दो ना बिमार है बोल रही है तुम्हें समस्ता नहीं उसके पृति हो गया चले ट्रैफिक में फिर फस गए ट्रैफिक में पूरी भीड थी अभी क्या आगे हौन बजा बजा कर परेशान आगे की गाड़ी हटने रही क्या हो गया देश और जितने में कोई ट्रै कही राग हुआ तो देश भी कही न कही होगा हमें भारत देश के प्रति राग है तो पाकिस्तान के प्रति द्वेश होगा अपने मंदिर के प्रति राग है तो मंदिर के मंदिर पर जो अकरमन करेगा उसके प्रति द्वेश तो होगा ही होगा हमेरे शरीर के प्रति हमको रा राग किसको जिसको शरीके पृतिराग हट गया है इसलिए भाहिये संग्रिके पृतिपरतिराग देसे स een कोस्पण्ण होता नहीं मैं इतना क्यों कहता है उसको आत्म परिणाम का गहात होना ही हिंसा है और जूट चोरी कुशिल परिग्रह यह तो मंद बुद्धिवालों के लिए समझाय गया है ठीक है अब भी अब भी हमने एक उधरन भी देखा था वो गाए को तोड़ता था हिंसा परिणामों से होती है क्या? वो ना भी तोड़ता और परिणामों से भी कोई सोचे तो प्रिटिक समय में हिंसा कर रहा है तंदुल मत से की गटने याद आ रही ने कहानी? तंदुल मत से कहाँ पर गया है मरके? साथवे नरक क्यों कितने जनों को खाता था रोज वो? एक भी खाता नहीं था लेकिन क्या करता था? परिटिपल भावना बाता था कि मैं होता तो मैं खाता मैं होता तो खाता साथवे नरक में चला गया समझ में आ गया? मैं हमेशे एक बात कहता हूँ बिरला टेंपल में, दिल्ली में हाँ, जैन जैनेतरों के सभी पृतिमाएं वहापर और वहापर उनके गरंथों के एक-एक सूतर लिखे है वहापर उसमें जैनियों की तरफ से पुर्शार सिद्वपा एक च्छंद लिखा है क्या च्छंद है वो? ये वाला, जो आभी देखना है प्रादुर भाव खलू रागा दिनाम भवत्य हिंसेती तेशा में उत्पत्ती हिंसेती जिनागमस्य संशेपा क्या रतिसका प्रादुर भाव मतलब नहीं होना प्रादुर भाव मतलब होना प्रादुर भाव होना और अप्रादुर्बाव मतलब नहीं होना अप्रादुर्बाव खलू रागादी नाम किसका नहीं होना रागादी का नहीं होना भवत्तिहिंसेती भवती अहिंसा अहिंसा होती है राग द्वेश का नहीं होना ही सच्चमुच अहिंसा है ठीक है? देखो द्वेश को तो सभी बुरा कहते है राग को कौन बुरा कहता है रस्ते पर हमने देखा कोई कुट्टे को पत्थर मार रहा था दज्जन उसको समझाएंगे उतर करें तुम्हें क्यों मारते हैं उसको और कोई रस्ते पर जख में कुट्टे को मलम पट्टी कर रहा है उसको कोई बुरा कहेगा? आप समझे गए मेरी बात को? लेकिन ये राग भी दुखरुप है राग क्यों दुखरुप है? राग इसलिए दुखरुप है क्योंकि वो अपने-पने कर्म के फल को भोग रहा है उसमें तुम बच्चाने को समर्थ नहीं है और तुम बच्चाने का भाव करोगे तुम वियर्त दुख्यों होगे क्यों वियर्त दुख्यों होगे? बच्चा सकोगे नहीं बच्चाने का पूरा भाव है इसलिए मैंने एक बत कही थे आपको महात्मा गांदी जी प्रतिज्ञ जी उन्हों प्रतिग्यवा लिती बापूजी बापूजी आपके पास कपड़े नहीं है आप कपड़े नहीं पहनते हो पता है ना उतनी उतनी छोटी से एक गुटने तक के लूगी, वो लपटते थे, कपड़ा एक, पता है ना आपको? बापुजी बापुजी, आपके पास कुछ नहीं है, पहने को, छोटे-छोटे बच्चे थे, कितनी ठंड चल रही है, तो बाप जनिया कहा वो मुस्कराए थोड़े तो उनुन कहा नहीं है उन कहा मैं मेरे मम्मी को बोलूँगी और कितने सिलाँगी अब के लिए दो तिन ड्रेस सिलाँगी तो उनुने यह कहा गांदी जनने क्या कहा उनका फिर मैं आकेले को कैसी सिलाओगी मेरे बहुत सारे भाई है आईसे पहले उनको भी सिलानी पड़ेगी सिलाएंगे बोले सिलाएंगे कितने है किले 40 लाख भाई है मेरे कितने तो उनको पहनोगी तभी तो मुझे पहना पाओगी अब मेरे ये प्रश्ण है आपको गांदी जी की भावना कैसी है गांदी जी की भावना लोग में लगते अच्छी है अच्छी है लेकिन सच्छी नहीं है अच्छी है लेकिन सच्छी नहीं मतलब मतलब उनकी भावना तो अच्छी है कि सबको कपड़ा मिले का प्रेयस भी करोगे आप दूसरे दिन देखेंगे उनके बोड़ी पर कपड़ा नहीं दिखेगा अरे कितने ही शराबी कब अभी लोगा ऐसे रहते हैं दस दस रुपए की शराब की पीछे वो कपड़े चाहे जो कुछ बेज देते हैं दो दो तिन तिन सो की गड़िया चाहिए मैंने ये कितना क्यों बताया किसी को बचाने का भाव किसी को मारने का भाव ये वस्तु सुरुप के विर्द्ध होने से ये आत्म घातक है सुयम को संकलेस्ता उत्पन कराता है और इसलिए ये हिंसा है हिंसा है अ प्रादुर भाव खलू रागा निनाम भोती अहिं से थी और रागदेश का उत्पन नहीं होना अहिंसा है ठीक है इसलिए अहिंसा कोई धर्म कहा और वितरकता को भी धर्म कहते है क्या कहा और यहाँ पर रागदेश को रागदेश का उत्पन ना होना मतलब वितरकता उसको यहाँ पर अहिंसा बताए जा रहा है और निच्छे क किस की उत्पत्ती किस की क्या संक्षेप है एक लाइन में बौलनों हो तो क्या बोलेंगे राग द्वेश का उत्पन्न होना हिंसा है और राग द्वेश का उत्पन्न नहीं होना अहिंसा है बस हो गया पुर्ण जैन दर्शन आईसद किसने कहा है ये पुर्शार सिद्धी उपाय का चावालिस वच्छन आप सब के पास गरंथ है अपने गृंद क्यों ने लाए भाई आज क्यों गृंद का है गाए आपका क्यों अभी चार्चा किसकी चल रही है तुसरों का कल्यान करने के बहुँ उचित नहीं है क्यों उचित नहीं है क्योंकि आपने हानी हो रही है उसमें तुम्हारे लिए आवश्यक है कोर्स तुम्हारा चल रही है कोर्स उनका नहीं चल रहा है आप समझ में आ रहा है आपको कोर्स चल रहा है आपका वे तो वह इसे आकर बेटे हैं आप हो एट्थ के वे है टेंथ के उन्होंने पड़ा है यह सब सिलाबस और आप इतना दाया भ हो रोकोगे तो आप तो फेल हो जाओगे अभी वही तो चर्चा चल रही है दूसरों का हित करने के चक्कर में अपना अहित कर रहे हैं अपना अहित हो रहे हैं अब मैं यहां से एक एक शब्द बोल रहा हूँ आप समझने पर ए भाई आपके जन्वानी कहा है यह सबकर यही स और उनको सब दे दी यह कुन सी है यह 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 अगा पर क्यों लाई फिर हो आचा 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 ठीक है हाँ चलो यह हो गया आगे बढ़ना है अभी? आगे बढ़ते हैं रागदेश की उत्पती हिंसा है तत्वार सुत्र में एक सुत्र है हिंसा की परिभाष़ा बताने वाला प्रमत्योगात प्राण्यपरणम हिंसा क्या सुत्र है? वहाँ पर प्रश्न पूचा शंका कारने अपने आईसी परिवाशे क्यों बनाई प्रमत्य योगत प्राण व्यपरपडम हिंसा आप तो हिंसा की परिवाशे इतनी बना देते कितनी बना देते प्राण व्यपरपडम हिंसा प्राण का घात करना हिंसा है तो आचर्यों ने ये कहा हम यदि इतना ही बोलते तो इसमें अतिवे अपती दोश आता अतिवे अपती दोश मतलब मतलब जैनेतरों में भी आईसी हिंसा मानी है लेकिन जैनी लोग आईसी हिंसा नहीं मानते जैनी लोग कैसी हिंसा मानते प्रमाद के योग से प्रमाद के योग से समझ में आ गया है प्रमाद के योग से आज सुब़े चार चाहे थे हिंसा में प्रमाद परिनती मूल है कल सुब़े लिया था मैंने क्या लिया था लिया था कि नहीं क्या लिया था हिंसा में प्रमाद परिनती मूल है नहीं समझ में आ रहा है अभी आभी समझ में आएगा वैसे मन थोड़ संकित किया था मन ये कहा था यदी मुनिराज चल रहे हो ये प्रशन पूछा था कल यदी कोई पंचेंड्रिय का जीव मारे पाचंड्रिय का और तब भी वो अहिंसा महावरती हो सकता है क्या ये प्रशन पूछा था और ये भी प्रशन पूछा था कोई एक इंद्रिय तक की हिंसा ना करे और फिर भी वह महाहिंसक ऐसा हो सकता है क्या ये प्रशन था मेरा था ना देखिए मुनिराज जब जब भी चलते है न इरिया समिती पुरोग चलते है चार हाथ नीचे देख देख कर चल रहे है ठीक है और अचानक चलते चलते बीच में कोई जी उड़के उनके पेर के नीचे आ गए उच्चालयम्मि पाए जब उनने पेर उठाया उच्चालयम्मि पाए इरिया समितस निगम ठाए जब चल रहे थे इरिया समिती पुरोग तब उनने जैसे पेर उठाया आबाधेज कुलिंगम कुलिंगम छोटा जीव सुक्षम जीव आया और वादा को प्राप्त हो गया मरिज जोगमा सेज और उनके योग से मरण को प्राप्त हो आए ठीक है इतना समझ में आ गया उच्चालयम्मि पाए इरिया समितस निगम ठाए आबाधेज कुलिंगम मरिज जोगमा सेज नहितस तन्निमितो क्या रहत होगा इसका इसका रहत क्या नहितस तन्निमितो मतलब उसके निमितो से नहीं नहितस तन्निमितो बंदो सुहमो दिदेशिदो समय सुक्षम भी बंद नहीं होता ऐसा समय में बताया गया है समय मतलब ग्रंथों में क्या ग्रंथों में ऐसा बताया गया है समय मतलब गरंथ होता है समय मतलब गरंथ होता है समय मतलब तीर्थ होता है समय मतलब काल होता है समय मतलब युद्ध भी होता है समय के तो बहुत सारे आरते है ठीक है? समय मतलब पुद्धगल दर्वी भी होता है क्या कहा? और समय मतलब जीव भी होता है बहुत सारे आरते है क्या कहा हमेने अब भी उच्चालयम मिपाए इरिया समिदस निगम अठाए आबाधेज कुलिंगम मरिज जोगमा सेज नहीत सतन्निमितो बंदो सुहो मोदि देशिदो समय आगे क्या लिखा मुच्चा परिग होती है क्या का बोलो जिस प्रकर मुच्चा परिग्र है अध्यात्म में परिग्र है किसको कहा अध्यात्म में परिग्र है किसको कहा अध्यात्म में परिग्र है बहाई वस्तु के सयोग को नहीं कहा परिग्र मुच्चा को कहा ये चाहिए वो चाहिए वो चाहिए उसको परिग्रह ही कहा भाई ये सामगरी को परिग्रह क्यों नहीं कहा क्योंकि वे तो आरहनतों के भी है क्या कहा आरहनतों के भी है और मुनियों को वैसे ही कोई लाकर पहना दे वे मुनियों को उठाए और गाड़ी में रख दे वे तो मुनिय राच के परिगरे ही हो जाएंगे मुनियों को उठाए गाड़ी में रखे मुनियों को उठाए गाड़ी में रखे मुनियों को उठाए गाड़ी में हो जाएंगे वे मुनियों को कोई शाल ओडावे तो क्य एम मुनि पापी हो जाएंगे तो पापी तब हो गए अच्छा किया इसने अब पापी हो गए क्यों पापी हो गए राग बुद्धि राग बुद्धि बत्तमीज कहिगा समस्ता नहीं हम मुनि들 है आकर पहना गए कुछ अब पापी हो गए अब पापी कैसे हो गए अनिश्टकल पाना की जो हो रहा होने दो समझ में आ गए जो हो रहा होने दो आपना आत्मा है जानते रहूं ठीक है यह इतना सार क्यों कहा पंचेंग्रे की हिंसा होने पर भी मुनिराज को बता जा रहा है अहिंसक कोई बंद नहीं बंद क्यों नहीं उनको क्योंकि उनको प्रमाद नहीं है अ यतना चार प्रोर्ती नहीं है उनकी यतना चार प्रोर्ती है बंद होता है वह अ यतना चार प्रोर्ती से होता है और जिनकी यतना चार प्रोर्ती है उनको निर्बंद बताए गया है फिर यतना चार प्रोर्ती से कोई चल रहा हो और जीव नहीं आया बीच में फिर भी उसको बंद कहा है एक उधरन उधरन देखो कोई अंधेरे में चला और एक भी जीवा कर नहीं मारा बीच में तब भी उसको कितना बंद कहा है मालूम कल पना करो एक पेर के निचे जितने जीवा सकते है और जितने कदम उसने रखे उतने जीवों का पाप उसके मात्या आ गया एक भी जीव मारा नहीं और बंद सब का आईसे कैसे क्यों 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 होते तो मरते ना तुम्हारी असावधनी रही ना असावधनी वो तो निकले नहीं सो बात दुसरी लेकिन तुम्हारा अभी प्राए क्या है अभी प्राए तो बचाने का है नहीं किसी को तो अ यतना चार प्रदूर्टी से बंद होता है और यतना चार प्रदूर्टी देख देखकर चल रहे हो पचाने का भाव है और अन्यास मर भी जाये कितने तब भी बंद नहीं होता यह जैन दर्शन की अहिंसा है आपके भावं का खेल है इसलिए जहिन दर्शन में परिनामों से और भाव विशुद्धी से ही सब कुछ होता है ठीक है और एक तो जहिन आचारे ने तो ऐसा लिखा है एक जगप प्रस्ण भी पूछा कदम चरे कदम चिट्थे कदमासे कदम से कदम भासे जब हुझे जग कदम पावम नवजदी हम कैसे उठे कैसे बैठे कैसे सोए कैसे बोले कैसे खाए कैसे पीए कितना प्रस्ण पूछा एक सरावके ने कितने सारे प्रस्ण पूछे महराज को क्या क्या करें हम कदम चरे कदम चट्थे कदमा से कदम सहे यह अर्थ समझे सहे मतलब कैसे सोय कदमा से मतलब आशन बोजन कैसे करे कैसे चलना कैसे उठना कैसे बैटना कदम मुझे ज़ कैसे बोजन करना कदम भासे ज़ कैसे बोलना कदम पावं जिस से हमको पाप नहीं लगेगा तो आचरे ने क्या उत्तर दिया मालम जदम चरे जदम चट्थे जदम चार तो कह रहे हैं यतना चार से उठो यतना चार से बटो यतना चार से खाओ यतना चार से सब बोलो यतना चार से करो तो आपको बिल्कुल पाप नहीं लगेगा यदि द्रबे हिंसा ही हिंसा होती तो क्या पत्तियाती कौन बताएगा यदि द्रबे हिंसा ही हिंसा होती बोलो कोई यदि द्रबे हिंसा ही हिंसा होती तो एक जी भी भूतल पर कभी भी आहिंसा नहीं होता क्यों हमसास भी ले रहे लोग कहते भी है तो क्या हमसास भी ने ले वे मतलो सास मतलो सास बहुत जी उमर रहे बहुत जी उमर रहे अरे तुम समझते नहीं हो बेवकूपी की बात करते हो क्यों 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 कि सास लेने में जितनी हिंसा हो रही है वो यतना चार प्रवरुति वाली नहीं हो रही है वो यतना चार प्रवरुति वाली नहीं है वो वो उसमें कुछ कर नहीं सकते हम मारने का दृष्टिको नुद्देश नहीं है वहाँ पर आप समझ गए और आईसे देखा जाए तो पिर सरवादे खेंसा किस को होगी आयुश अरहन्तों को आपको पता है जब भी मुनी होते हैं मुनी ही तो अरहन्त होते है कौन होता है अरहन्त मुनी होते है पका आपको क्यों उठाए वहाँ से बहुत देर आपका चल रहा है चल रहे ने बहुत देर चलो बोटो जल्दी कहा तक आए हम देखो सुनो आपको थोड़े में बतर हो मैं इसने थोड़े में बता दिया ना इन्होंने कि हम मैं गल्दी कर रहा था तो बिल्कुल भी कुछ नहीं लगता इसका मतलब मूल जो अपराद होता है वो अस्विक्रितिका होता है स्विकर किया तो लोक में भी आप कोई भी अपराद करो स्विकर करो जाकर सरेंडर करो आपको पता है अभी तो नहीं होता ऐसा मैंने बहुत देखा है 20-25 साल पहले जब हम बहुत छोटे छोटे थे 11-12 साल का जितना भी होंगा तब तब तो गोवर्मेंट आइसा कराती थी जितने बड़े बड़े गुंडे हैं न उन्हें कहा भी था आपको उनको आपको च्छाती में दर्द हो रहा है क्या कोई तकलिव है गया क्या क्या बात है बोलो पानी पीने जाना है तो आभी क्यों ने पीके आए दर्द टाइप का हो रहा है तो आपको किसने का पानी पीना चाहिए इसमें आपको लग रहे है क्या पानी पीना है लग रहे है देख लो देख लो जहा जाने जाओ तोड़ी देर बाद जाओगे फिर तु पाठ चाली का तुम जब से आए इसे लगा के बाइटे हो मैं विकल्प हो रहा है मुझे बार पर तुमिए दर्द नहीं हो रहा है दर्द आ इसे पकड़ी बैटा है तुम विकल्प को पूरा करो पहले तुम पहले क्यों द्यान में नहीं रखते हैं बोलो भई क्या प्रस्शन है कुछ कहा तक आया था मैं हाँ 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 सभी विकल्प हिंसा में आएंगे क्योंकि देखो अब मैं सीधी जबान से ये थोड़ी बालो उसको जो पानी पी के आओ क्यों मैं सुए मिस जहरना को हूँ मरने की किमत पर भी एक बुंद पानी नहीं पीना चाहिए तो इसलिए मैंने अब भी इसको दो तिन बार क्या आपने सुना जाओ देख लो जो करना है तो ऐसा बैट रहो यहाँ पर इसलिए मैंने अब भी उड़ते ही मैंने एक बात कही तुम यह सब करके क्यों नहीं आती हो यहाँ पर उसका त्याग नहीं है यह बात सकते है लेकिन मैंने बोल सकता ऐसा बहुत बड़ी बात है यह मैं बोलू जाओ जाओ पानी पीलो अब नहीं पीलो अबने एसा इपको बच्चों कोई नहीं कहता मैं मैंने कहा न आपको तो आपको कैसे कहोंगो पानी पीकियाो तो मैं वो मेरे सामने च्ठाटी पकड़ के बेटा है लेकिन यह राग यह कितनी तकलिव दाइक हो गया पिर मैंने तो इतना तो कहा ना जाओ जो करना है करो अब मुझे तो मालूम ही हो वो क्या करने वाला यो राग हुआना ये राग दुखदायक है आप समझे रहे मेरे बात को है दुखदायक ही है राग इसमें कोई शक नहीं है क्या कहा मैंने बोलो हाँ मैं तो ये कह रहा था क्या कहना था, क्यों कहना था मुझे मुझे और एक बात कहनी था आज से 20-25 साल पहले तो ऐसा होता था जितने भी गुंडे होते थे थे ना उनको वो गुवर्मेंट उनको अपिल करती थी चैलेंज करती थी आप यदि सरेंडर करना चाहते हो तो आप आ सकते हो तो मैंने देखा है चार-चार सो जन इनामि गुंडे एक साथ आखर सरेंडर कर देते थे गुवर्मेंट को अगरे डालके, उनको कोई साजा मैं इतना सार क्यों सुनाए है मैंने फुलन देवी थी न फुलन देवी आपने नहीं सुना न वो भी आईसी थी आतंकवादी फिर सरेंडर किया था उसने आकर गुवर्मेंट अपिल करती है आप सरेंडर करो आकर हम आपको कुछ ने करेंगे हमारा क्रोडर रुपए मिट रहा है तुम यदि आच्छे और तुम भी बत्तर हलत जी रहे हो कुट्ते की बांती आज हा कल वहा तो तुम यदि हम जैसा जीवन जीना है आमरो तोर पर वे सुकी थोड़ी होते हैं उनकी बच्चों की कोई लाइफ थोड़ी होती है जंगल में वे गभी राज महल में थोड़ी रह पाते हैं कितना ही पाइसा उनके पास हो वे घर बना नहीं पाते हैं क्यों उनको ठीका नहीं आज है तो कल वहा ठीक है घर बने और फशे समझ में आया है मुझे तो यह कहना था इससे क्या निशकर्च निकल रहे थे आपन बोलो बोलो यह क्यों गुंड़ों का क्यों बताएं मैंने? सरेंडर किया? माफ कर दिया. बराबर, राइट. हमने वैसे स्विकरत किया, हमने कहा किया. अब उन्हों तरण स्विकर किया, जाओ बइटो. तो गोवर्मेंट भी ऐसी स्कीम सापने रहे, आप स्विकर करवा कर, हमने आपराद किया है. ऐसा भाव हो, तो आपराद नहीं किनती उसको. उसी प्रकर जहिन दर्शन में भी, तुम स्विकर करो, कि हमने आपराद किया है. हमने क्या क्या है, हमने क्या क्या है, और कितने जिवों का गात हो रहा है. ठीक है? से बने आहंत तब जब आवदरिक सोसे से परमावदरिक शिरिर होता है तो वह पर अपने अपने शरीर के आशरे से निगोदी जी रहते हैं बादर थी ओ? और ये बादर निगोदी जी जैसे ही परमावदरिक शरीर हुआ अनान्त मिगोदी जिवों का घात हो जाता है मतलब जब जब भी आरहंत आवस्ता होगी तब जब आनन्त जिवों का घात होगा तो मुझे यह कहना है फिर सबसे ज़्यादे हिंसक कौन होते आरहंत होते लेकिन कहते हो हिंसा हिंसा में नहीं आएगी क्यों नहीं आएगी क्योंकि भाव हिंसा ही हिंसा है देखो डॉक्टर किसी को बच्छाने का प्रयास करे और वो मर जाए उसको हत्यर कोई कहता है बताओ ना मुझे हत्यर कहता है डॉक्टर को पिर डॉक्टर को कौन क्या कहता है बताओ मुझे डॉक्टर को यह जाकर समझाएंगे लोग छोड़ दो अब क्या कर सकते है आपने तो बच्छानों को खुब प्रयास किया छोड़ो छोड़ो वो सुम्म रो रहा है इसलिए उसको कह रहे है छोड़ो अब जो मारने का प्रयास करे और सामने वाला बच्छ निकले तब भी उसको फासी हो सकती कि ने बताओ मतलब कानून भी यह कहता है सामने वाला मरे ना मरे अभी प्रयासे दोश होता है ए समझ में आ गया बच्छ निकले और रोके मैंने कहा मारा हन्टर गलेंगे तो पता चलेगा किसने मारा होगा किने होगा इसा अभी प्राइ से मूल भूल होती है ठीक है क्योंकि कारे में आने में कारे में पाप आए इसके लिए उसको तुन्ने चाहिए ठीक है रात में गुमते भी कही दिख़े रोड पर lock up में डाल देते, क्यों डाल देते है क्योंकि तुम्हेरा अभी प्राय खराब है हमने क्या क्या, हमने क्या क्या किया नहीं, लेकिन करने का तो भाव है ना बराबर करने का भाव है, नहीं तो फिर इस टाम में तुम बाहर निकलते हैं नहीं चोरी का आगे बोलो कौमा चोरी का अथवा कुशील का अथवा हिंसा का कोई भाव होगा तब तो गुम रहे तुमा ऐसा तो ऐसे क्यों गुम रहे तुम आप समझ गए मेरे बात को लॉक अप मैंने क्या बताए क्यों बताई यह सब अभी प्राइस होता है हिंसा है और जगत को हिंसा तो बाद में दिखाई देगी देखो अपने वो कथा याद करो कौन सी राजा, चक्रवर्ती कौन चक्रवर्ती, सनज चक्रवर्ती सनज चक्रवर्ती रूप को देखकर रूप की प्रशन सो होने लग गई स्वर्ग में रूप की परिक्षा करने आए चक्रवर्थी के तो जब चक्रवर्थी की परिक्षा करने आए तब क्या कर रहा था चक्रवर्थी कोई कहरता है वो नहा रहे थे तो नहते समझ किसी ने दूर से देखा देवों ने और आपस में आई सा किया तो उसने देखा थोड़ा कि अपने कोई ऐसा बोल रहे तो उसने क्या बोला उसने बोला आप एक काम करना आप वहाँ राजदरबार में तब देखना तब देखना अब जैसे उन्होंने राजदरबार में आए अब सजदच के ठीक है और उन्होंने पूछा अब कैसा लग रहा है तो उन्होंने क्या उधरन दिया फिर सामने एक कटरी लाई पानी की और उन्होंने का राजन ये क्या है उन्होंने का एक कटरी पानी है उन्होंका आखे बन करो एक बुंद हटा लिए और पूछा ये क्या है एक कटरी पानी तो जिस प्रकार एक कटरी पानी हटा वो ख्याल में नहीं आये लेकिन हट गया था ठीक उसी प्रकार उपर से तो शरीर तुम्हारा सुन्दर दिख रहा है लेकिन अंदर में कोड हो गया है मेरा ये प्रस्ण कोड कब दिखा दुनिया को बाद में अभी तो सुन्दर सरवांग दिख रहे उन्होंने क्या जाना अंदर में कोड प्रविश किया है वे अंतरंगी जानते है और दुनिया तो जब बाहर होगी तब देखेंगी निशकर्ष कोन बताएगा निशकर्ष दुनिया तो बाहर की हिंसा देखती है जान दर्शनिया कहते है जब अंदर में वो अभी प्राय खड़ा हुआ खोटाई परिणामों में वो हिंसा हो गई रागदेश हो गई हिंसा हो गई ये मेरा बेटा माना अब वो गड़बड होगी कौन से गड़ बड़ घर में दो वो क्या कहते है चाचाताई सब रहते है ताउताई सब दो तिन फैमिलीज है वो तो हो गई क्या होगा जब भी वो दूद देगी दोनों जनों को तब अपने बच्चों को ज़्यादा मलाई वाला और बगल वाले बच्चों को कमलाई वाला ये तो होगा ही जब जब भी दो आम देगी एक एक आम तब बड़ा आम अपने को अपने बच्चे को छोटा आम दुसरे के बच्चे को ये तो होगा ही ये किसका फल है किसका फल है ये राग का फल है तो राग किया तो वहाँ पर द्वेश भी हुआ मैंने का ने एक सिक्के के दो पहलो इसलिए पहले गुरों में सुक्षान्ती क्यों होती थी क्योंकि वे स्वेम आपने बच्चों को परोस्ते तक नहीं थे राग कम था बड़े बड़े पच्चास पच्चास जोनों की फैमिलिस थी कौन किसके पास ध्यान देवे और राग भी नहीं था किसी को किसी के पास किसी की तरब और बलकि चाचा ने पिटाई की तो ये कहने की हमत नहीं होती थी उनकी क्या पिद्यों को चा अच्छा से मैं बात करता हूँ कुछ नहीं कुछ नहीं उन्हें के ओ ठीक ही किया ओ तो रौता भी आता नहीं था माबाब के पास एक इतने जनल ने समझा मेरे बात को मैंने इतना सारा क्यूं कहा वो पहले राग भी नहीं था तो सुक्षान्ती भी बनी रहती थी आज राग बढ़ गया सुक्षान्ती हो गई छोटी-छोटी बात को लेकर बच्चे नहीं सब बोला चलो देखता हूँ चलो देखता हूँ यह सब तकलिप खड़ी हो गई समझ में आया दो च्छन्त अपने हुए कौन बोल के दिखाएगा आत्म परिनाम हिंसन हे तुत्वात सर्व मेव हिंसे तत अन्रत वचनादी केवल मुदारतम शिष्च बोधाय आगे अप्रादुर्भाव कलू आगादिनाम भवत्ति हिंसेती तेशामे उद्पत्ति अब और थोड़ा के बढ़ना है बहुत चर्चा की है अचर ने इतनी चर्चा की है क्या का? अकलंग सौमी ने क्या बोला? राजवर्धिक में जल में जन्तू धल में जन्तू जन्तू सर्वत रहे जले जन्तू फले जन्तू राकाशे जन्तू रेवच जन्तू माला कुले लोके लोक ठसा ठक जन्तों से बढ़ा है कथम भिक्षू रहीं सक फिर बताओ भिक्षू इसक कैसे होगा यह क्यों प्रिश्ण खड़ा किया होगा? पॉइंट वो लेग राइट यह क्या रहे भिक्षुक कैसे हिंसा होता? क्यों? यहिदि तुम द्रव्य हिंसा हिंसा केहते तब तो कोई भिक्षुक कभी भी हिंसा नहीं रहे वो तो उसके प्रमाद अट गया है उसके आसक्ति हट गई, ईसापिक्षा सor उसको आहिंसक घोल दिया है ठीक है, आगे बढ़ते है अभी इसने लोग बहुत केते हैं भोजन भी तु करते हैं भोजन भी तु करते हैं अब हर चीजा हई सिलागा लेना बोजन में भी मूल में आसकती गड़ गई है तो कहेंगे बोजन नहीं करते क्या कहा मूल आसकती की बात है आसकती नहीं है उनको बोजन की इसलिए उस संबंदी पर पाप नहीं है बोजन संबंदी क्या बोजन संबंदी पाप नहीं यतना चार है पूरा तो फिर एक प्रशना और उत्पन्न होता है क्या उत्पन्न होता है यदि द्रवे हिंसा हिंसा ही नहीं है क्या यदि बाहर की हिंसा हिंसा ही नहीं है सब भाव हिंसा से ही होता है यदि तो फिर बाहर की क्रिया हम क्यों पा ले बाहर कोई मर रहा है तो मरने दो ठीक है तो आचेरदियों ने फिर और एक चंद लिखा कहरें कि सच पूछो तो एक दर्वे दुसरे दर्वे की किंचित भी हिंसा नहीं कर सकता सिध्धान तो आई साही है सब अपने आयू कर्म के हिसाब से जीते मरते हैं तो दुसरों को मार जलाने वाला कोई ने बात तो ऐसी है लेकिन हमारे परिनामों की विशुद्धी के लिए हमें ऐसे प्रसंगों से बचना चाहिए क्यों कहाए कितने जो उनको समझ में आ रहे जो मैं बोल रहा नहीं समझ में आ रहे अब भी बतारों में पहले चन्द बोलू सुक्ष्मा आपी नखलू हिंसा परवस्तु निबंदनाम भोती पुनसा क्या कहा हमें ने सुक्ष्मा आपी नखलू हिंसा सुक्ष्मा आपी नखलू हिंसा सुक्ष्मा भी सचमुच हिंसा नहीं होती परवस्तु के कारण सचमुच आत्मा को किन्चिद भी हिंसा नहीं होती हिंसा इतन निवृत्तिर फिर भी हिंसा के स्थान से उसको बचना चाहिए हिंसा इतने निवृत्तिर परिणाम विशुद्ध है तदपी कार्या परिणामों की विशुद्धी के लिए उसे ऐसे हिंसा के आयतनों से बचना चाहिए समझ में आ गया है किंचित भी हिंसा नहीं होती है फिर भी परिणाम यदि बचा नहीं हो तो तुम्हा इसे स्थान पर मत जाओ ठीक है कतल खाना चल कई मार काट चल रहे हम वहाँ पर खड़े हो गया क्या हो गया परिणाम बिगडेंगे की ने बिगडेंगे अर बताओ बिगडेंगे तो ऐसे स्थान पर क्यों जाता है जहाँ पर परिणाम बिगडते हैं यहाँ पर तो उपचर का कतन मैंने कतल खाने का जो अधरन दिया यहाँ पर तो इतना ही समझना है हिंसा के सभी आउसरों का त्याक करना है क्यों ने तो परिणाम में विशुद्धी नहीं रहेगी तुमारे और तुमको निरंतर बंद होता रहेगा ठीक है तुमारे निमितों से इस अच्छमुच एक भी जीव का गहात होता नहीं यह बात सत्य होती हुए भी तुम बचना क्यों बचना फिर परिणामों की विशुद्धी के लिए और परिणाम की विशुद्धी बनी रहेगी तो तुम्हें निर्बंद आवस्ता परियाय में प्रगट होगी तो ये एक संधी आच्छोरों ने जोडने का प्रयास किया किसमें संधी जोडने का प्रयास किया चंद्रसवामी ने यदि एक दर्वे दुसरे दर्वे की हिंसा ही नहीं कर सकता ठीक है यदि सर्वता इसामाने तो क्या पत्याएगी जिस प्रकार कोई भस्म को मसल देता है उसी प्रकार कोई जीवों को मसल देगा और क्या बोलेगा हम कोई हिंसा नहीं कर रहे हैं तो कि रहे ऐसा नहीं निमित्त निमित्तिक संब्ध होता है और हमारा जो निर्दे परिणाम हुआ उस निर्दे परिणाम से तो वो तो वास्तों में हिंसा हुई ही है फिर प्राणी मरे आत्वान ना मरे समझ में आगए तो बाहिये दर्बी हिंसा से भी अपने को बचने का पूरा प्रयास करना चाहिए क्योंकि बाहिये क्रियाओं का और अंतरें के परिणामों का निमित निमितिक सम्मंद होता है उधरन के रुप में देता हूँ ना क्या नहीं जानाज से तुम खेलने बगल में क्या कहा हमेने पॉडस में नहीं जानाज से खेलने क्योंकि जाता है तो जगड़ा किये बगर आता नहीं है वो इसे जाने का निशेद नहीं है जगड़ा करने का निशेद है लेकिन क्या करे वाई से मानता ही नहीं ना बात जाता है तो जगड़ा करके या आता है सिध्ध हंद कोन बताएगा इसलिए निशेद किया जाने का निशेद किसका करना था जगड़े का लेकिन किया किसका क्योंकि जाएगा तो हिंसा करेगा जगड़ा करेगा अभी यहाँ पर गटित करके दिखाओ निशेद करना है एएबूलो बराबर इसलिए हम दरवीहिंसा का निश Thyriah का निशेद क्यूं कर रहे है क्योंकि दरवीहिंसा कई होगी तो तुछ तुमारे परिनामों में गिरावटाईब अगर रहेगी नहीं ठीके इसलिए हम वहाँ से बोल रहे करनी तो ढहों का ही सुधार है जिनागम में जितनी भी शरीर की क्रियाओं का सुधार है वो परिणामों के सुधार के लिए है क्या कहा देखो देखो सुनों सुनों एक उधारन देते फिर समाप्त करते हैं आव विरल देखो मुझे साथ मत लड़ो तुशार के साथ दोनों की खुब लड़ाई चल रहे थी वहापर विरल और तुशार कुब लड़ रहे थी एक दूसरों धमादम और मैंने यह मुझे दोनों का नाम पता है इसलिए मैंने दोनों का नाम ले लिया है तो मैंने तुशार को कुछ ने कहा मैंने इसको यह कहा विरल क्यों लड़ते हो पत्तमीज कहेगे चल लट चलो पहले उपर चलो और पूरी मेने दस मिनिट इसको डाटता रहा स्वाभावी करुप से इसको एक बात लगेगे क्या लगेगे आप इसको नहीं डाटते हो इसको तो डाटतो इसको डाटतो पक्षबात करते हो लगेगा ना देखो सुना अभी विरल बात तो सत्ते है मैं तो पक्षबात ही कर रहा हूँ लेकिन इतना तो समझ मैं तो तुमारा पक्ष कर रहा हूँ क्यों कि तुमारे भलाई के लिए कर रहा हूँ क्यों हमें उसकी कहा चिंता है हम तो तुमको आपना म उसरे बात यह है, विरेल, हम इसलिए तुम्हें कह रहे हैं, क्योंकि बेटा, अभेहाल उसका एक घल जाएगा तो तु बैट जाएगा तु पानी मांगेगा सीधा, है सुनो सुनो सुनो, और तुम उसमें दस दस भी मार होगे, उसको कुछ आसर नहीं होने वाला है, तो हमने जो कहा तुम उसको मत मारो, उसकी रक्षा के लिए नहीं, तुम्हारी रक्षा के लिए, तुम्हें कहा समझ में आ रहा है, और तुम्हें क्या दिखता है, और पक्षबाद किसके प्रती, इसके प्रती दिखता है, हम यह कह रहे हैं, हम यह तुम्हारे प्रती है, इसलिए तुम्हें समझा रहे हैं सिद्धान्द कोन बताएगा सिद्धान्द बोलो परिणामों के सुधार की भी चरीर का सुधार की रहे हैं बराबर समझा किस को रहे हम आत्मा के परिणामों को ठीक है और आत्मा के परिणामों के सुधार के लिए वता रहे है तो कि रहे बाहर बाहर का ये चल रहे है बाहर बाहर का तो हम ये कह रहे हैं तुम परिणाम मत करो समझ में आगए कि कहा क्यों परिणामों से ही बंद होगा तो वो ये कह रहा है कि क्रियाओं से क्या फर्क पड़ेगा ने हमें तुमारी चिंता है हम तुमारे परिणामों को बोल रहे हैं अपन परिणाम मत कर आएसे तो क्रियाओं से तु कुछ नहीं होता लेकिन तुम परिणाम मत करो तो फिर क्रियाओं होगी क्या क्रिया भी कहा से होगी फिर समझ में आया मैंने एक बर कहा भी था आपको रत्न करण साव का चर्म ऐसा प्रशन खड़ा किया कि ठीक है साब भावों से हिंसा होती है अब बाहर से कुछ भी हो हमें कुछ नहीं बोलना तो समझ बदर साव में पकड़ लिया वे बोले हिंसा तो परिनामों से होती है बात सकते है लेकिन एक बात सुन ले कान खोलके जब भावों में खोट नहीं आएगी भावों में आशुदी नहीं आएगी तो बाहर में शरीर की क्रियाए पाप रूप दिखेगी ही नहीं परिनाम तो अंदर ही से होगा बाहर से तो कुछ नहीं होगा लेकिन अंदर परिनाम होगा तो बाहर में भी आईसी निमित निमितिक सम्मन से क्रियाए सुदार हुए बगर रहेगा नहीं ठीक है? कह अन्रपते क्या है वो? कह पूरुषय सेवतिन रपतिन कौन पूरुषय है? वो राजय की सेवा करना चाहेगा कब? जब उसकी सोयमी पैसे की जुगाड लग गई फिर कौन मुरख राजय की सेवा करेगा? ठीक उसी प्रकर जिसके भाव में शुद्धी आ गई है वो कौन मुरख है जो क्रियाओं में गड़ बड़ करना चाहेगा? बिल्कुल ने करना चाहेगा ये हमारा अहिंसा का पार्ट पूरा हुआ है इस अहिंसा के पार्ट में हमने पूरा इतना ही समझा लोक में अहिंसा किसको कहते है और जैन दर्शन में जो अहिंसा कही है वो कितनी विस्तृत है सोते जाकते उड़ते में भी मिथ्यद्रिष्टी हिंसा कर रहा है बाहर में पूरा कपड़ा हटा कर भी परिग्रही हो सकता है बाहर में एक जीव को नहीं मार के भी वो महा हिंसक हो सकता है और इसके विपरीत यतना चार प्रणुति का पालन करे तो वो आहिंसक हो सकता है ठीक है? पूरे अपने भावं का ही खेल है, राग देश को उत्पत्ति ही हिंसा है और वितराग भाव के उत्पत्ति होनी ही पठाके नहीं फोड़ना चाहिए जहिनी को कालू प्याज नहीं खाना चाहिए यही तक अपनी हिंसा सीमित नहीं है, इसलिए तो जहिनेतर बोलने लग गए है, वे कहते हैं, देखो यह जहिनी इसलिए मैं बहुत बार कहता हूँ हम मुसल्मानों को बदनाम करते हैं क्यों कहते हैं, तो बहुत हिंसा करते हैं बहुत हिंसा करते हैं, बहुत हिंसा करते हैं देख ले ना कितने आतंकी बने हैं मैं यह कहता हूँ कि मुसल्मान पहला पाप करते हैं और हम जैनी जैनी बनिये बन कर हम पाच्वा पाप कर रहे हैं परीग्रह का हम लाखों करोड़ी कटा करते जा रहे हैं बहुत कि मैं कभी कभी यह कह रहा हूँ हमने पाच्वा पाप पकड़ा उन्होंने पहला पाप पकड़ा ये आपको किस ने कहा कि पहला पाप जादा खतरनाग है मैं तो ये कहता हूँ बोल कि हमने खुब परिग्रई कटा किया इसलिए वे हिंसा करने को उतरू हो गए क्योंकि पूरा एक तरफ आ गए नो वहाओ संपत्ती का अब उनमें कोई संपत्ती ने रही तो तो मार काट छाट चलेगी सही और देखो ना जैनी कुछ ने करते बेचरे गरीब होते है तो दूसरे जन लाब उटाते हो उसका दूसरे जन जैनी कोई लाब वह इसे नहीं उठाता और जैनी को निश्पाप नहीं समझना चाहिए दस दस पीड़ी जो कमाने का जो भाव है वो स्वें में अपराद है अपने सामने भारतवासी आईसे है जो कितने भुके मर रहे है और हमको दस वी पीड़ी की छिंता हो तो न्याए से कमाया हुआ पैसा भी अन्याए के ही खाते में जाता है ये साधरन रितिनिती है रेल में हम टिफिन कोल के कुछ खाने लग जाए सामने भिकरी आए तो उसको हम दे दे ते होता है ना रितिनिती हम जिस समाज में रहते है वो हवा पर भुके भुके मर रहे लोग और दस दस पीड़ी का हम खाते रहे और फिर ये कहते रहे हमने कुछ नहीं किया तो बस लूट ली बस लूट ली हमारी हमने किया किया कि लोग बड़े खराब हो गए है हम को ये लगता है और हम ये कहते है तुमको वैसे बस नहीं लूटी है तुमने उनको बस लूटने का अवसर क्यों दिया अभी तक तुम चुप क्यू रहे चुप क्यू रहे मतलब मतलब तुमको यह पैसों का विवाजन सब में करना चाहिए था तो यह नूबत ना आती ए आ समझ में तुम लोगों को समझ में आया मतलब वो पाप कोई बाहर की हिंसा को मत देखो यो मुसलमान ची अभी कितने कटल खाने खुले बोले उस दिन आठ कटल खाने खुले यहाँ पर खुल गए अभी जाने क्या होगा तो हमको वे लोग कैसे दिखने लग गए हिंसक लेकिन हम कह रहे हैं तुम्हें कितनी फैक्टरे खुलनी है चुप चुप हमें कितनी फैक्टरे खुलनी है तो फैक्टरे खुलने के लिए हम तयार लेकिन हम पूछते है कि परीग्र और हिंसा क्या समान पाप नहीं है आप विचार करना जो मैं जह कहना है आप विचार करोगे इस बात पर पर परीग्र भी पाप कहा है हिन्सा भी पाप है और परिगरफ़ पाप मतलब उतना ही कमाओ जितना सीमित है जितना अपने को आवश्यक है अपनी इतनी पीडियों की चिंता को रोगभे वो पीडिया कैसे खरच करेगी पैसा कैसे कैसे करेगी साथ जितने पैसे के तुमारे कब बच्चे के जूते है उतने पैसे में उसके तीन साल निकल सकते हैं खान पान के अच्छे से बहुत आप समझ रहे मेरे बात को तुम लोग जितना बाजाम का दू वेस्ट करते हो वेस्ट तुमारे बच्चे खाका अगर जूटा छोड़ देते थाली बादाम का जूकी उत उतने पैसे में उनको उतने पैसे में उनका भोजन हो सकता है रोच का समझ में अगया तो यह जो वेस्ट जा रहे सामगरी आप नहीं कर रहे क्या एक्सेस हो गए ना आपको इसलिए महिमाने आ रहे हैं गान्दी जी ने बड़े-बड़े जो हुए ना यह समासेवक उन्हो तब कोई मार काट छटनी होती है चोरी कुशिल परिग्रह का बाव भी हिंसा में आता है राग दुश्कुत पत्ति ही हिंसा है ठीक है ओम नमा